नमस्कार दोस्तों, हर हर महादेव, जैश्री राम, मित्रों अयोध्या के राजा दश्रत की तीन पत्नियों और उनसे होने वाले चार पुत्रों भगवान राम, भाया, लक्ष्मन, भरत और शत्रुगन के बारे में सभी जानते हैं। लेकिन भगवान राम की बड़ी बहन के बारे में हर किसी को नहीं पता। वालमी की रामायन में भी भगवान राम की बहन शानता के बारे में कोई जानकारी नहीं है। लेकिन दक्षिन पुराण में भगवान राम की बहन शानता का इतिहास जरूर मिलता है। आपको बता दें वैसे तो इसके पीछे कई कथाएं हैं, मगर जो कथा सबसे ज्यादा प्रचलित है वो भगवान राम की, बहन शान्ता के बारे में तो वो आज हम आपको बताने जा रही हैं, तो मित्रों भगवान राम की इस कथा को आप पूरा जरूर सुनना, अगर आप भी भगवान राम क को मानते हैं, तो भगवान राम की बहन शान्ता की कहानी यह है कि शान्ता भगवान राम की बड़ी बहन और माता कौशल्या की बेटी थी, वह बहुत ही सुन्दर और हर कार्य में निपुन थी, शास्त्र से लेकर पाक कलातक में एकदम पारंगत थी, इसके साथ ही आपको ब की कोई भी संतान न हो सकी, एक दिन वर्षिनी राजा रोंपत के साथ कौशल्या से मिलने अयोध्या आई, जब सभी एक साथ बैठ कर भोजन कर रहे थे, तभी वर्षिनी ने दशरत की पुत्री शानता की शालीनता और कार्य कुशलता से मोहित होकर अपनी एक इच्छा प्रक दशरत उन्हें शानता को गोध देने का बचन दे दिया, इस प्रकार राजकुमारी शानता अंग्देश के राजा रोंपत की पुत्री वी बन जाती है, अब राजा रोंपत अपनी पुत्री शानता के साथ हसी कुशी जीवन व्यतीत करने लगे, तब एक दिन क्या होता है एक दिन राजा रोंपत किसी काम में इतना खोये रहते हैं कि उनकी चोखट पर आय ब्राहमन की आवाज उन्हें सुनाई ही नहीं देती, फलस्वरूप ब्राहमन को खाली हाथ वापस लोटना पड़ता है, अब इस बात पर देवराज इंद्र को राजा रोंपत द्वारा क किया गया ब्राहमन का यह अपमान जरा भी रास नहीं आता है, वह इस बात पर अंगदेश में वर्शा न करने का निश्चय कर लेते हैं, ऐसे में बिना वर्शा अंगदेश में सूखा पड़ जाता है, इस वजह से, अंगदेश में अकाल की स्थिती पैदा हो जाती है, इस से रुठे इंद्रदेव को मनाया जा सके, राजा रोमपद ऐसा ही करते हैं, और यग्य के बाद अंगदेश में दोबारा से वर्शा होने लगती है, अब इस से अंगदेश में आई समस्या का अंथ होता है, इस बात से रिशी श्रंग से प्रसन्न होकर राजा रोमपद उन से अपनी पुत्री शांता का विवाह करा देते हैं, अब इधर शांता को गोद देने के बाद राजा, दशरत के कोई संतान नहीं थी, इसके लिए वह बहुत ही चिंतित रहते थे, इसी कारण वह भी रिशी श्रंग के पास जाते हैं, रिशी श्रंग उन्हें कामाक्षी य यज्य समपन कराते हैं और प्रसाद के रूप में खीर बनवाते हैं, यज्य समाप्थ होने के बाद जो खीर का प्रसाद था, उसे राजा दशरत की तीनों पत्निया कोशलया, सुमित्रा और कैकई ग्रहन करती हैं, कामाक्षी यज्य के प्रताप से रानी कोशलया को पुत् भी मालूम नहीं था, समय के साथ धीरे धीरे राम को अपनी माता के दुख का पता चलता है, साथ ही भगवान राम की बहन शानता के जीवन का सच जो कोई नहीं जानता था, भगवान राम को वो मालूम चल जाता है, बहन शानता के बारे में जानने के बाद राम अपनी मा को ब ऐसी लगी कॉमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को एक लाइक जरूर करें साथ ही चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद हर हर महादे